लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष पद गंवाने के बाद जमुई सांसद चिराग पासवान को एक और बड़ा झटका लगा है। दरअसल ऐसा कहा जा रहा है कि पूर्व केंद्रीय मंत्री दिवंगत ram vilas paswan के पुत्र और जमुई सांसद चिराग पासवान को 12 जनपथ स्थित सरकारी बंगला खाली करना पड़ सकता है। केंद्र सरकार ने चिराग को सरकारी बंगले को खाली करने का आदेश दिया है। मालूम हो कि चिराग पासवान के पिता पूर्व केंद्रीय मंत्री दिवंगत ram vilas paswan पिछले कई सालों से 12 जनपथ स्थित इस सरकारी बंगले में ही रह रहे थे, लेकिन पिछले साल उनका निधन हो गया। ऐसे में सरकार ने चिराग को 12 जनपथ स्थित अपने पिता के नाम से अलॉटेड सरकारी बंगले को खाली करने का आदेश दिया है। जानकारी के मुताबिक शहरी विकास एवं आवास मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले संपदा निदेशालय ने 14 जुलाई को बंगला खाली करने का नोटिस दिया है। हालांकि चिराग पासवान ने बंगला खाली करने के लिए शहरी विकास एवं आवास मंत्रालय से कुछ और समय की मांग की थी, लेकिन उन्हें कोई राहत नहीं मिली है। गौरतलब है कि मंत्रिमंडल विस्तार के बाद कई मंत्रियों के पास मंत्रियों वाला बंगला अभी तक नहीं है। ऐसे में कई मंत्रियों की नज़र लुटियंस जोन में बने इस सरकारी बंगले पर है। वहीं चिराग पासवान के चाचा और ram vilas paswan के भाई केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस ने यह बंगला लेने से इनकार कर दिया है। उनका कहना है कि इससे जनता में गलत संदेश जाएगा। हालांकि चिराग पासवान को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाकर पशुपति कुमार पारस यह साफ कर चुके हैं कि पिता की बनाई पार्टी में चिराग के लिए अब कोई स्थान नहीं है।